हेलो फ्रेंड्स, CGBSE या कहें CG Board के द्वारा अक्टूबर 2020 का असाइनमेंट उनकी वेबसाइट में अपलोड किया जा चुका है, जो कि 29 अक्टूबर की शाम को अपलोड किया गया है। तो इसमें जो क्लास 10th assignment, तो हम क्लास 10th maths के Assignment October 2020 के बारे में बात करेंगे। असाइनमेंट इस प्रकार से दिया हुआ है। देखिए, छत्तीसगढ़ माध्यमिक शिक्षा मंडल शैक्षणिक सत्र 2020 माह अक्टूबर असाइनमेंट 2 कक्षा 10वीं विषय गणित। टोटल जो मार्क है असाइनमेंट के 20 मार्क हैं और इसमें कह रहे हैं कि निर्देश जो दिया हुआ है, दिए गए अभ्यास प्रश्नों को निर्देशानुसार हल कीजिए। दोस्तों, ये हमारे पास टोटल 7 क्वेश्चंस है जो हिंदी और इंग्लिश में दिए हुए हैं। तो मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि ये कौन सा क्वेश्चंस कहाँ कहाँ मिल जाएंगे आपको और इसको कैसे आप सॉल्व करेंगे। ठीक है दोस्तों, तो सबसे पहले देखें कि क्वेश्चन नंबर 1 से लेकर 7 तक ये क्वेश्चन आपके बुक से ही हैं और आपको ये जो मार्क दिए हैं उसके अकॉर्डिंग आपको सॉल्व करना, हर स्टेप का आपको ध्यान देना है तो ही आपको पूरे मार्क मिलेंगे। इसलिए आप बड़ी बारीकी से प्रॉब्लम को समझिएगा और उसके बाद अपने वर्ड में बनाइएगा, न कि जैसे कि वीडियो में बताया गया है, क्योंकि आपको अपने स्कूल के अकॉर्डिंग ही करना है। इसलिए दोस्तों, जैसे कि पहले क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो क्वेश्चन नंबर 1 जो है असाइनमेंट का, वो चैप्टर 4 से लिया गया है, जिसे पेज नंबर 101 में देख सकते हैं आप। इसकी एक्सरसाइज है 1 और क्वेश्चन नंबर है जो बुक में दिया हुआ है वह 14 है। इसी प्रकार से क्वेश्चन नंबर 2 असाइनमेंट का है, वो भी चैप्टर 4 से दिया हुआ है, पेज नंबर 109 पे आपको मिल जाएगा, एक्सरसाइज 1 और क्वेश्चन नंबर इसका है 7। असाइनमेंट का जो क्वेश्चन नंबर 3 है वो आपको चैप्टर 5 से मिलेगा और पेज नंबर है 136। यह प्रॉब्लम एक्सरसाइज का नहीं है, ये एग्जाम्पल में मिलेगा और एग्जाम्पल में भी एग्जैक्ट ये प्रॉब्लम नहीं दिया हुआ है। एग्जाम्पल में अगर आप एग्जाम्पल 13 देखेंगे तो जस्ट उसके जैसा ही है, बस प्लस और माइनस का साइन का फ़र्क है, अदरवाइज सेम है। तो आप उस पर आधारित कर सकते हैं। अगर उसके बावजूद आपको न बने, आपसे न बने, तो आप मुझे कमेंट्स कर सकते हैं, मैं उसकी वीडियो भी बना के बहुत जल्द अपलोड करने जा रहा हूँ, तो वो भी आप देख सकते हैं। तो ये आपको एग्जाम्पल 13 के जैसा है। क्वेश्चन नंबर 4 जो आपको असाइनमेंट में दिया हुआ है वो भी चैप्टर 5 से है, पेज नंबर 140 पे मिल जाएगा। उसकी जो एक्सरसाइज है 3 है और क्वेश्चन नंबर जो बुक में दिया हुआ है वो 4 है। इसी प्रकार से क्वेश्चन नंबर जो 5 है वो चैप्टर 6 से दिया हुआ है और पेज नंबर 156 पे आपको मिलेगा। एक्सरसाइज नंबर 2 है और क्वेश्चन नंबर 5 है।
क्वेश्चन नंबर सिक्स असाइनमेंट का चैप्टर सिक्स से ही है और ये पेज नंबर 164 पे मिलेगा। एक्सरसाइज नंबर थ्री पे क्वेश्चन नंबर टेन है। लास्ट क्वेश्चन जो है क्वेश्चन नंबर सेवन, ये चैप्टर सेवन से ही है और पेज नंबर ये मिलेगा आपको 179 पर। चूँकि इस चैप्टर में एक ही एक्सरसाइज है इसलिए एक्सरसाइज नंबर वन हम इसको कहें और क्वेश्चन नंबर इसका फाइव है। दोस्तों ये आपके सेवन क्वेश्चन दिए हुए हैं और आपको ये सेवन क्वेश्चन को सॉल्व करना है। तो आप अपने अकॉर्डिंग ही इसको सॉल्व करेंगे, बस आप वीडियो से हेल्प लेंगे कैसे बना हुआ है। दोस्तों हम इसकी वीडियो नहीं बनाने जा रहे हैं क्योंकि यहाँ पे क्लियर लिखा हुआ है कि छत्तीसगढ़ माध्यमिक शिक्षा मंडल विद्यार्थी असाइनमेंट कक्षा दसवीं असाइनमेंट। इसमें एक नोटिस है कि वेबसाइट पर अपलोड किए गए असाइनमेंट पर मंडल का कॉपीराइट है। यह जानकारी छात्रों, शिक्षकों एवं जन सामान्य के लिए है। इसका कोई दुरुपयोग या व्यावसायिक उपयोग नहीं कर सकता। यदि कोई ऐसा करता है तो उसके विरुद्ध कानूनी कार्रवाई की जाएगी। इसलिए दोस्तों हम असाइनमेंट के आपको पूरी सॉल्व करके नहीं बता रहे हैं, सॉल्यूशन नहीं बता रहे हैं, लेकिन मैं आप लोग की मदद करने जा रहा हूँ। मदद ऐसे हो सकती है कि ऑलरेडी ये सारे जो क्वेश्चंस हैं हमारे यूट्यूब चैनल जो LakshyaEducation है उसमें अपलोड किए जा चुके हैं पहले से ही, तो उसकी प्लेलिस्ट में जा कर के आप बारी-बारी से आप क्वेश्चन को देख के सॉल्व कर सकते हैं। मैं फिर से कह रहा हूं दोस्तों, एग्जैक्ट जो वीडियो में दिया गया है ज़रूरी नहीं है कि आप वैसा ही वर्ड लिखें, आप अपने अकॉर्डिंग इसकी वीडियो बना सकते हैं। दोस्तों हमारा चैनल अगर आप ब्राउज भी करेंगे तो आपको इस प्रकार से दिखेगा। तो इस LakshyaEducation को अगर आप क्लिक करते हैं, वैसे ऑलरेडी आप हमारे चैनल में ही हैं, अभी जो वीडियो देख रहे हैं, तो आप हमारे चैनल में LakshyaEducation पर क्लिक करेंगे तो आपको इस प्रकार से दिख जाएगा video playlist communicative channels about. तो आप प्लेलिस्ट में जाएंगे, प्लेलिस्ट में अगर आप जाते हैं तो इस प्लेलिस्ट में देखिए class tenth CG arithmetic progression आपको दिख रहा है, ठीक है। इसको क्लिक करेंगे तो सारे वीडियो इसमें मिल जाएंगे, उसमें से वो वीडियो नंबर आप क्वेश्चन नंबर के वीडियो आप निकाल कर देख सकते हैं। उसी प्रकार से यहाँ अगर आप जाते हैं तो कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री है, इसको क्लिक कर लेंगे, जो क्वेश्चन नंबर एक्सरसाइज नंबर आपको क्लियर मिल जाएगी, उस क्वेश्चन को भी आप वीडियो के रूप में देख पाएंगे। एंड रेशियो एंड प्रोपोर्शन ये वाला दिया हुआ है, रेशियो एंड प्रोपोर्शन की भी आप वीडियो आपको यहाँ से मिल जाएगी और ग्राफ की भी जो है वो भी यहाँ से आपको मिल जाएगी। तो क्लियर जो चार चैप्टर है, फिर से मैं बता दूं, अर्थमेटिक प्रोग्रेशन, यहाँ पे ग्राफ, यहाँ पे कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री और यहाँ पर रेशियो एंड प्रोपोर्शन, इन चार चैप्टरों की वीडियो को आप यहाँ से देख सकते हैं। दोस्तों हमारी वीडियो को आप देखते रहिए। मैं ये दावे के साथ कह सकता हूँ कि अगर आप वीडियो के पूरे पूरे क्वेश्चंस को अगर सॉल्व करते हैं तो ये आपको बोर्ड एग्जाम में भी काम आएगा और बहुत ही ईजी एंड इंटरेस्टिंग वे में समझाया गया है। तो दोस्तों हमारी चैनल पे आपको अगर कुछ ऐसी बातें हैं जो समझ में ना आ रही हो, आप कमेंट्स करके हमसे पूछ सकते हैं, हम बराबर आपको रिप्लाई देंगे, उसमें हम कंजूसी नहीं करेंगे। दोस्तों हमारी वीडियो देखते रहिए। धन्यवाद दोस्तों।